Hello guys, welcome to my channel. आज मैं आपको सिखाने जा रही हूँ कि किस तरीके से हम एक वाइट सेरामिक प्लेट को nail paint से डेकोरेट कर सकते हैं। मैंने लिए बड़ी कढ़ाई, आप कोई भी बड़ा बर्तन ले सकते हैं गाइस, ताकि आपकी प्लेट आसानी से उसके अंदर डिप हो जाए और आर्ट अच्छी तरीके से प्लेट के ऊपर आ जाए। मेरे पास एक वाइट सेरामिक प्लेट प्लेट को यूज़ करने से पहले आप उसको अच्छे से साफ़ कर लीजिए। मेरे पास है कुछ नेल शेड्स, आप अपने पसंद के कोई भी नेल शेड ले सकते हैं। आप एक भी ले सकते हैं, दो भी ले सकते हैं, मल्टीपल भी ले सकते हैं, वो डिपेंड करता है आपको प्लेट एक कलर की बनानी है, मल्टीपल कलर की बनानी है। मेरे पास है कुछ फ्लैट हेड ब्रशेस और लास्ट में है ये लिटिल बर्डी का डिको वार्निश ग्लॉसी फिनिश। आप इसमें चाहें तो मैट फिनिश भी यूज़ कर सकते हैं। चलिए गाइस शुरू करते हैं। मैंने लिया है पर्पल कलर और पर्पल कलर को मैं धीरे धीरे पानी के ऊपर डाल रही हूँ। आप देखेंगे जैसे जैसे कलर पानी के ऊपर डाल रहा है वो धीरे धीरे फ्लोट होना शुरू हो जाएगा। आप चाहें तो और भी nail paint यूज़ कर सकते हैं, कोई और कलर का भी यूज़ कर सकते हैं, सेम भी यूज़ कर सकते हैं। मैं इसके अंदर थोड़ा सा और पर्पल कलर का nail paint यूज़ कर रही हूँ। उसके बाद गाइस जब nail paint पानी के ऊपर पूरा आ जाएगा तो मैं प्लेट को उल्टा करके इसके ऊपर रख दूँगी। आप चाहें तो प्लेट को पकड़ कर भी रख सकते हैं गाइस, और आप चाहें तो प्लेट को पानी के अंदर कुछ सेकंड्स के लिए छोड़ भी सकते हैं, पर इस चीज़ का ध्यान रखें कि प्लेट को बहुत आराम आराम से छोड़ें। पाँच दस सेकंड रखने के बाद मैंने प्लेट को पानी के अंदर से निकाला तो गाइस आप देखिए कितनी ही खूबसूरती के साथ सारा का सारा पेंट प्लेट के ऊपर आ गया है। आप चाहें तो गाइस इसको ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं प्लेट को घर को डेकोरेट करने के लिए। आप चाहें तो इस पर एक लेयर और यूज़ कर सकते हैं। सिंस मुझे ये लग रहा है कि ये कलर थोड़ा लाइट है तो मैं इस पर एक लेयर और यूज़ करूँगी कलर को थोड़ा डार्क करने के लिए। मैंने सेम nail paint लिया है because मुझे एक ही कलर की नेल वो प्लेट बनानी है, तो मैं पर्पल nail paint को दोबारा पानी के ऊपर डालूँगी और जब वो पूरा का पूरा पानी पे फ्लोट हो जाएगा तो मैं प्लेट को उसी तरीके से उल्टा करके दोबारा पानी के अंदर डाल दूँगी।
और फिर कुछ सेकंड्स के बाद मैं उसको उठाऊँगी तो गाइस आप देखिए कितनी ही खूबसूरती के साथ nail paint प्लेट के ऊपर आ गया है और कलर भी प्लेट का डार्क हो गया है। गाइस जो भी एक्स्ट्रा पेंट आ रहा है जो आपको नहीं चाहिए, मेक श्योर वो जब गीली हो प्लेट आप तभी हटा दीजिए, सूखने के बाद वो नहीं हटेगा। देखिए गाइस कितनी खूबसूरती का, आप प्लेट को ऐसे टेढ़ा करके इसका सारा पानी भी निकाल लीजिए और प्लेट को दो तीन घंटे के लिए सूखने के लिए रख दीजिए। एक चीज़ का बहुत ध्यान रखें गाइस, जब आप इसको ऐसे सूखने के लिए रखते हैं तो इसमें बबल्स आ जाते हैं nail paint में, उस उन बबल्स को पहले हटा दीजिए सूखने से पहले, क्योंकि उनके बबल्स के अंदर पानी होता है और वो पानी नहीं जाता है। जब आपकी प्लेट अच्छे तरीके से सूख जाए तो आप उसके ऊपर अप्लाई करें वार्निश और फिर फ्लैट हेड ब्रश की मदद से आप उस वार्निश को पूरी प्लेट पे अप्लाई करें। गाइस इस चीज़ का ध्यान रखें कि आप बहुत सॉफ्ट हाथों के साथ ये करें, ज़्यादा ज़ोर ना लगाएं। तो देखिए गाइस, मैंने पूरी प्लेट पे ग्लॉसी वार्निश अप्लाई कर दिया है। अब मैं इस प्लेट को कुछ घंटों के लिए सूखने के लिए रख दूंगी। देखिए गाइस, ग्लॉसी वार्निश की वजह से प्लेट शाइन कर रही है और सूखने के बाद ये और भी अच्छे से शाइन करेगी। आप इसको सूखने के लिए रख दीजिए दो घंटा, दो घंटे में ये आराम से सूख जाएगा। पंखे के नीचे रख दीजिए गाइस, गर्म जगह पे मत रखिए। और ये देखिए, ये है मेरी प्लेट्स जो मैंने बनाई हैं।